Hello friend, welcome to study news. आज हम भारत देश के एक महान वैज्ञानिक, जिनका नाम Dr. Shankar Abaji Bhise है, इनके बारे में जानेंगे, जो एक महान आविष्कारक थे। इन्होंने लगभग 200 से अधिक आविष्कार किए और इन्हें भारतीय edison के नाम से भी जाना जाता है। So let us start. Doctor Shankar Abaji Bhise का जन्म 29 अप्रैल 1867 को Mumbai में हुआ था। बचपन के दिनों से ही विज्ञान के प्रति इनका काफ़ी लगाव था। 14 साल की उम्र में ही इन्होंने अपने घर में कोयले गैस बनाने वाली एक उपकरण को बनाया था और 16 साल की उम्र में इन्होंने आविष्कार के लिए England जाने का फैसला किया। 1890 के दशक के दौरान इन्होंने Optical illusion पर काम किया था। इन्होंने एक ठोस पदार्थ को दूसरे ठोस पदार्थ में परिवर्तित होने की प्रक्रिया का प्रदर्शन किया और इन्होंने England के मैनचेस्टर में इस तरह के शो का आयोजन किया और यूरोपीय लोगों ने जो आविष्कार किए थे उनकी तुलना में bhise के आविष्कार को श्रेष्ठ माना गया। अल्फ्रेड वेब नाम के वैज्ञानिक ने उनकी तारीफ की और उनको इस वजह से एक गोल्ड मेडल से सम्मानित किया गया था। Dr. Shankar Abaji Bhise ने भारतीय मुद्रण प्रौद्योगिकी में महत्वपूर्ण योगदान दिया, जिससे छपाई की गति पहले की अपेक्षा बहुत बढ़ गई। उनकी खोजें वैश्विक प्रिंटिंग उद्योग में क्रांति ला। उन्होंने अपने समय के अग्रणीय भारतीय राष्ट्रवादियों का सहयोग मिला। इन्होंने Mumbai में एक Scientific Club खोला था और 20 साल की उम्र तक वो गैजेट और मशीनें बनाने लगे थे, जिनमें tamper-proof bottles और Mumbai के उपनगरीय रेलवे प्रणाली के लिए स्टेशन इंडिकेटर्स शामिल थे। इन्होंने 200 आविष्कार किए थे, जिनमें से लगभग 40 आविष्कार इनके नाम पर पेटेंट थे। इन्होंने Vivid Kala Prakash, एक मराठी भाषा की विज्ञान पत्रिका का संपादन भी किया था। इस पत्रिका के द्वारा वे लोगों को सरल भाषा में विज्ञान के बारे में बताते थे। जब वे इस पत्रिका का प्रकाशन कर रहे थे, उसी समय लंदन में आयोजित होने जा रही एक प्रतियोगिता के बारे में उन्हें पता चला। इस प्रतियोगिता में एक ऐसी machine का निर्माण करना था जो आटा चावल के ढेर में से 500 ग्राम या 1 किलो उठाकर खुद से पैक कर ले। इस प्रतियोगिता में भाग लेने के लिए वे लंदन गए और वहां प्रतियोगिता को जीता। वह दौर उनके करियर का स्वर्णिम दौर था। इन्होंने कई उपकरणें बनाई, जिनमें टेलीफोन, सिर दर्द को ठीक करने के लिए एक उपकरण और स्वचालित रूप से flushing toilet का आविष्कार करने में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई थी। इनकी सबसे प्रसिद्ध आविष्कार Type-C casting और कंपोजिंग machine थी। उस समय Type-C casting की गति काफ़ी धीमी होती थी। bhise द्वारा बनाई गई machine के कारण छपाई काफ़ी तेज होने लगी थी।
लंदन के कुछ वैज्ञानिक और कुछ इंजीनियरों को उनके द्वारा बनाई गई machine पर भरोसा नहीं हुआ था। सन 1908 में एक ऐसी machine का निर्माण किया जिससे अलग अलग अक्षरों में छपाई हो सकती थी, यानी हर मिनट 1200 अलग अलग अक्षरों की छपाई और असेंबलिंग हो सकती थी। तभी से Dr. Shankar Abaji Bhise को भारत का edison कहा जाने लगा। उस समय पुस्तकों और समाचार पत्रों को जल्दी और सस्ते में मुद्रित किया जा सकता था इस machine के ज़रिए। तो ये थी इनसे जुड़ी कुछ प्रमुख बातें। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो please like, subscribe and comment.